नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आज हम आपको ऐसे फूलों के बारे में बताएंगे जो आपके भाग्य को बदल सकता है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। और अभी तक आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तब लाइक करें, अपनों से शेयर भी कीजिएगा। तो चलिए, पहला पुष्प है Braham kamal. और इस पुष्प के बारे में कहा जाता है अगर आप शिव जी को चढ़ाएं तो मनचाहा वरदान मिलता है। क्योंकि वर्ष में एक बार ही उगता है ये, अगस्त और सितंबर में इसके फूल खिलते हैं और वो भी सिर्फ चार या पाँच घंटे के लिए। अधिकतर माना जाता है हिमालय के राज्यों में पाया जाता है, लेकिन लोग आजकल अपने घरों में गमलों में भी उगाते हैं। तो Braham kamal खासकर उत्तराखंड, रूपकुंड, हेमकुंड, ब्रजगंगा, चिफला, फूलों की घाटी, केदारनाथ में पाया जाता है, पर अभी अधिकतर लोग घर में घर में भी लगा रहे हैं। लेकिन देखिए, साल में एक बार खिलने वाले कुछ ऐसे भी पुष्प हैं जिसको लोग ब्रह्म पुष्प मान लेते हैं, पर ऐसा नहीं है। ब्रह्म पुष्प का बहुत सारे औषधीय गुण भी है, लेकिन पौराणिक मान्यता ये है कि Braham kamal भगवान शिव का सबसे प्रिय पुष्प है और केदारनाथ और बद्रीनाथ के मंदिरों में Braham kamal ही प्रतिमाओं पर चढ़ाए जाते हैं। मान्यता ये भी है कि भगवान विष्णु हिमालय क्षेत्र में आए तो उन्होंने भगवान भोलेनाथ को एक हजार Braham kamal चढ़ाए, जिसमें से एक पुष्प कम हो गया। तब विष्णु भगवान ने पुष्प के रूप में एक आंख भोलेनाथ को समर्पित कर दी थी। तभी से भोलेनाथ का एक नाम कमलेश्वर और विष्णु भगवान का नाम कमल नयन पड़ा। तो हिमालय क्षेत्र में Braham kamal खिलता है और ये पुष्प ब्रह्मा जी का प्रतिरूप माना जाता है और खिलने पर विष्णु भगवान की सैया भी दिखाई देती है और माँ नंदा देवी का भी ये प्रिय पुष्प है। यहाँ तक कि इसे बुरी आत्माओं को भगाया भी जाता है इस पुष्प की सहायता से। तो Braham kamal का उल्लेख महाभारत काल में भी मिलता है। द्रौपदी, जब आख्यान है कि इसे पाने के लिए द्रौपदी बहुत उत्सुक हो गई थी, तब भीमसेन इसे लेने के लिए हिमालय की वादियों में गए थे और वहां उनका सामना हनुमान जी से हुआ। भीम ने उन्हें एक बानर समझकर उनकी पूंछ हटाने को कहा, परंतु हनुमान जी ने कहा, तुम शक्तिशाली हो तो यह पूंछ तुम ही हटा दो। परंतु भीम ऐसा नहीं कर सके। तब उन्हें समझ में आया कि ये तो साक्षात हनुमान जी हैं। तब भीम को अपनी भूल का एहसास हुआ। तो ये तो थी Braham kamal की महिमा। अब हम बात करेंगे Neel kamal की। देखिए, Neel kamal के बारे में कहा जाता है कि ये कई सालों के बाद खिलता है और ये चमत्कार ही है क्योंकि ये अति दुर्लभ पुष्प है और साल में सिर्फ एक बार ही खिलता है।
तो हिमालय के क्षेत्र में अमूमन चार तरह के कमल मिलते हैं और आजकल लोग घरों में सारे कमल उगा रहे हैं। तो हिरन, हिंदू पुराणों की माने तो कमल के फूल की उत्पत्ति भगवान विष्णु की नाभि से हुई है और कमल के फूल से ब्रह्मा जी की उत्पत्ति मानी जाती है। तो कमल के पुष्प को ब्रह्मा, लक्ष्मी, सरस्वती जी ने अपना आसन बनाया है। तो कमल का पुष्प नीला, गुलाबी और सफ़ेद रंग का होता है। कुमुदनी और उत्पल Neel kamal यह कमल के ही प्रकार हैं और इनके पत्तों और रंगों में बस थोड़ा अंतर होता है। तो Neel kamal को भगवान विष्णु का प्रिय पुष्प माना जाता है और यह नीले रंग का होता है। क्योंकि ये Neel kamal काफ़ी दुर्लभ है और इनका खिलना एक चमत्कार ही माना जाता है। जिस प्रकार से हमने आपको कहा Braham kamal के बारे में, उसी तरह Neel kamal भी बहुत ही अलग होता है और भगवान श्री कृष्ण और साथ ही भगवान श्री हरि के तमाम अवतारों को ये पुष्प अर्पित किया जाता है। अगर आपके घर में है तो आप बड़े सौभाग्यशाली हैं। तीसरा है Krishna kamal. दुनिया का सबसे सुंदर पुष्प इसे माना जाता है और इस पुष्प का हिंदू धर्म में भी बहुत महत्व है। वैसे तो इस पुष्प की बाहरी पंखुड़ियाँ बैंगनी, लाल या सफ़ेद रंग की होती है और इनकी संख्या 100 होने के कारण इसे कौरव कहा जाता है। इसके ऊपर पांच कली होती है जिसे पांडव कहते हैं। इसके अलावा पांच कलियों के ऊपर तीन कली होती है जिसे ब्रह्मा, विष्णु, महेश का प्रतीक माना जाता है और इस पुष्प का जो सेंटर है उसे कृष्ण स्वरूप मानते हैं। तो Krishna kamal की बनावट राखी जैसा होता है, इसीलिए इसे राखी बेल या झुमका लता भी कहते हैं। ये ना सिर्फ देखने में सुंदर है बल्कि आपके घर में है तो आपके घर के लोग हमेशा स्वस्थ रहते हैं, बीमार कम पड़ते हैं और आयुर्वेद में भी इस पुष्प का बहुत महत्व बताया गया है क्योंकि ये पुष्प रिलैक्स कराता है, रात को अच्छी नींद देने वाला ये पुष्प होता है और इसके लाभ भी बहुत हैं। लेकिन आज हम आपको कुछ खास बताएंगे। क्योंकि इसकी जो लताएं होती हैं वो बेल की तरह होती हैं, इसलिए इसे झुमका लता भी कहते हैं और जुगनू फूल भी कहा जाता है क्योंकि ये पुष्प बहुत सुंदर होता है। तो अधिकतर ये, हालांकि ये विदेशों में ज़्यादा पाया जाता है, लेकिन अब हमारे देश में भी है, साउथ अमेरिका, ईस्ट अमेरिका वगैरह में पाया जाता है। और इसके ज़मीन के ऊपर उगने वाले जो हिस्से हैं उनमें से दवा भी बनती है। तो लताओं में पुष्प के साथ फल भी उगते हैं। साथ ही यह कमल कई रंगों में पाया जाता है, जैसे कि बैंगनी, लाल, सफ़ेद और इस फूल की 500 से ज़्यादा प्रजातियां भी है। अब हिंदू धर्म के धार्मिक मान्यताओं के कारण लोग इसे अपने घरों में लगाना पसंद करते हैं।
तो इस पुष्प को घर में लगाने से जीवन में सुख बढ़ता है, शांति आती है, समृद्धि बढ़ती है, घर के लोग उन्नति करते हैं और सभी तरह के राजयोग दिलाने वाला ये पुष्प होता है, इसलिए इसे लगाना बहुत शुभ है। इस Krishna kamal के कई औषधीय फायदे भी होते हैं। तो औषधि फायदे के बारे में हम अगले वीडियो में बताएंगे, लेकिन आज हमने आपको तीन पुष्प के बारे में विस्तार से जानकारी दी। पहला था Braham kamal। Shiv जी को Braham kamal अर्पित करने से वे तुरंत प्रसन्न हो जाते हैं और घर में लगा हो तो उनका आशीर्वाद सदैव मिलता रहता है। शिवजी ने Braham kamal से ही जल छिड़क कर गणेश जी को जीवित कर दिया था, इसीलिए इसे जीवन देने वाला पुष्प माना जाता है। अगर इसके पुष्प खिलते हुए जो व्यक्ति देख ले, समझो उसके भाग्य खुल गए, और अगर आपके घर में हो तो आपके भी भाग्य समझिए खुल गए। माँ नंदा को यह Braham kamal अति पसंद है, इसलिए इसे नंदा अष्टमी से जोड़ा जाता है। और Braham kamal के पौधे घर में लगाएं तो सुख समृद्धि दिन दूनी रात चौगुनी बढ़ती है। तो माना जाता है इनकी पंखुड़ियों से अमृत की बूंदें टपकती है और यह घर में सकारात्मक वातावरण भी लाता है। थकान मिटाने वाला, सर्दी जुकाम, खांसी, कैंसर के इलाज में भी लाभदायक होता है। और इनमें राय, इनके, इनके जो राइजोम है उसमें एंटीसेप्टिक गुण होते हैं, जले कटे घाव में भी प्रयोग होता है। और साथ ही गर्म कपड़ों में डालकर रखें तो यह कपड़ों में कीड़े वगैरह नहीं लगने देते। हड्डी के परेशानियों में भी इसका काम आता है, क्योंकि कहते हैं कि पुराने ज़माने में जो जनजाति लोग थे वो रोग व्याधि ना हो, बुरी नज़र दोष से बचे रहें, इसलिए इस पुष्प को घर के दरवाज़ों पर लटका देते थे। अगर आपके घर में ये पौधा है तो आप भी लटकाया करें, ताकि किसी भी तरह का निगेटिव एनर्जी से आप बच सकें। तो फिलहाल हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तब लाइक कर सब्सक्राइब करें, अपनों से शेयर करें और कमेंट करें। धन्यवाद।